अस्सलाम वालेकुम, वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज का ये वीडियो PMSSS के तमाम स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, चाहे वो फ्रेश बैच 2023 के कैंडिडेट्स हों या प्रीवियस ईयर में से किसी बैच के कैंडिडेट्स हों। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आधार ऑथेंटिकेशन कंपलसरी है सभी स्टूडेंट्स के लिए, उसके हवाले से जो कुछ स्टूडेंट्स के इंपॉर्टेंट डाउट्स हैं वो इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप और WhatsApp group दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं यहाँ पे आधार ऑथेंटिकेशन प्रोसेस के बारे में। तो देखिए, अगर आप PMSSS के अंडर कोई भी कोर्स कर रहे हैं किसी भी सेमेस्टर या किसी भी ईयर में, चाहे आप फ्रेश बैच के हों या प्रीवियस किसी भी बैच के हों, तो आपको आधार ऑथेंटिकेशन जो है वो ये करवाना कंपलसरी ही कंपलसरी है। अगर आप आधार ऑथेंटिकेशन नहीं करवाते हो तो आप लोगों को स्कॉलरशिप यहाँ पे नहीं दी जाएगी और ना ही आप अपनी कंटिन्यूशन और प्रमोशन सर्टिफिकेट वगैरह कुछ भी अपलोड नहीं कर पाओगे। इसलिए अगर आप किसी भी सेमेस्टर में किसी भी ईयर में पढ़ रहे हैं PMSSS के अंडर, तो आप लोगों को क्या काम करना है, अपने जो नोडल ऑफिसर आपके कॉलेज के होंगे उनके साथ बात करके आधार ऑथेंटिकेशन अपनी जो वो अपडेट करवानी है। उसमें सिंपली क्या, थोड़ा सा मैं आपको रफली समझा दूं, अगर आपको वहाँ पे जाना है, वो आपका आधार ऑथेंटिकेशन आधार नंबर डाल के आपके नंबर पर OTP आ जाएगी, वो वहाँ पर डाल के उसके बाद आपका एक जो वो अंडरटेकिंग जनरेट हो जाएगा। उसका फिर आपको डायरेक्टर का या प्रिंसिपल जो भी होगा कॉलेज का, उसकी स्टम्प वगैरह डाल के उसके बाद उसको अपलोड कर देना। अपलोड करने के बाद उसकी वेरिफिकेशन की प्रोसेस वगैरह होगी, जो मैं आगे चल के आपके साथ डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले जो हर स्टूडेंट का डाउट है, देखिए काफ़ी जगहों पर यहाँ पे छुट्टियाँ चल रही हैं, स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिसंबर में दिए हैं और जनवरी का महीना स्टूडेंट्स को काफ़ी जगहों पे छुट्टी वगैरह होती है, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट घर चले गए हैं। तो उन सभी स्टूडेंट्स का कहना है कि क्या इस जो आधार ऑथेंटिकेशन है इसकी कोई लास्ट डेट है या नहीं है। देखिए, आधार ऑथेंटिकेशन की कोई लास्ट डेट नहीं है, लेकिन आप इसको अपडेट कर दो एज सुन एज पॉसिबल। आपको खुद इसमें सिग्नेचर वगैरह कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। अगर आप घर पर हैं तो आप कॉलेज वालों को फ़ोन करके बोल सकते हैं, जस्ट आपका आधार नंबर वो डालेंगे, OTP आ जाएगी, आपको उनको OTP बोलना है और वो OTP उसको अपडेट करके आपका प्रोसेस जो होगा वो कंप्लीट कर देंगे। हाँ, अगर चार पाँच दिन लग जाते हैं तो कोई इशू नहीं है, ऐसा नहीं कि दो दिन में या तीन दिन में अपडेट करवाना है। ऐसी कुछ भी डेट्स वगैरह नहीं आई है, जो नोटिफिकेशन है ऐसा कुछ भी उसमें मेंशन नहीं है। बाकी मैं आपको बोल रहा हूँ कि जो प्रोसेस हो वो सबसे पहले कंप्लीट करनी चाहिए, तो इसलिए आपको इसमें फिजिकली वहाँ पे होना कंपलसरी नहीं है कि स्टूडेंट फिजिकली होना ही होना चाहिए। जस्ट आधार अपना अपडेट करवाना है, बाकी कोई उतना ज़्यादा लंबा मसला नहीं है। लेकिन अगर आप आधार ऑथेंटिकेशन नहीं करवाते हो तो स्कॉलरशिप आप लोगों को यहाँ पे नहीं दी जाएगी। अब देखिए, जिन कैंडिडेट्स ने अपना आधार ऑथेंटिकेशन करवा ली है, प्रोसेस अपनी कंप्लीट करवा ली है, या जो आने वाले एक दो दिन में अपनी आधार ऑथेंटिकेशन करवा लेंगे, तो देखिए उसके बाद का जो प्रोसीजर होगा आपके आधार ऑथेंटिकेशन की जो होगी वो बाज़ाब्ता AICTE से वेरिफिकेशन हो जाएगी। वेरिफिकेशन होने के बाद आपका जो होगा DBT process के लिए आपका आधार इनेबल किया जाएगा, क्योंकि आधार के बेस पे ही आपको सारी सारी की सारी स्कॉलरशिप्स जो होती है वो रिलीज़ करवा दी जाती है और आधार के बेस पे ही आपकी स्कॉलरशिप आती है। उसके बाद क्या होगा कि AICTE आप लोगों का जो है आधार ऑथेंटिकेशन अंडरटेकिंग वगैरह उसकी वेरिफिकेशन करना स्टार्ट कर देगी। वेरिफिकेशन जब हो जाएगी उसके बाद फिर आप लोगों का जो स्कॉलरशिप पेंडिंग होगा या डीडुप्लीकेशन की प्रोसेस होगी या कंटिन्यूशन प्रमोशन सैंक्शन ऑर्डर वगैरह जो कुछ भी डालना होगा आप उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन पेमेंट आने के लिए आधार ऑथेंटिकेशन करवानी कंपलसरी है, क्योंकि आधार के बेस पे ही आप लोगों को स्कॉलरशिप वगैरह जो कुछ भी होता है, चाहे आप एनएसपी में भर लो, पीएम ट्रिपल एस में भर लो या कई अदर जो है वो किसी भी अदर कोई अदर स्कॉलरशिप अगर आप भर लोगे स्टेट लेवल का या नेशनल लेवल का कोई भी स्कॉलरशिप भर लो, तो आधार आपका अपडेट और बैंक के साथ लिंक होना कंपलसरी ही कंपलसरी है। तो ये थे कुछ दो तीन डाउटर्स आपके आधार ऑथेंटिकेशन के हवाले से जो मैंने क्लियर करने की कोशिश की, क्योंकि इसके हवाले से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की मैसेजेस वगैरह भी आ रही थी और टेलीग्राम पे भी बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे, इसलिए मैंने आपको क्लियर किया। बाकी इसकी कोई लास्ट डेट है नहीं, तो आप जब मर्जी चाहें तो करवा सकते हैं, लेकिन जल्दी कर दीजिए जितना जल्दी हो सके। अगर आप घर गए तो कोई इशू नहीं है, दूसरे ही दिन वापस आने की जरूरत नहीं है। आप उनको फ़ोन करके भी आधार ऑथेंटिकेशन अपनी करवा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, कोई इतना लंबा प्रोसेस वगैरह कुछ नहीं है, पाँच मिनट का काम है। नंबर डाल के प्रोसीजर मैंने ऑलरेडी समझा दिया है, उस वीडियो को भी जाके चेकआउट एक बार कर सकते हैं। बाकी अगर कोई और डाउट होगा मुझे पूछ सकते हैं। जो अदर गाइडलाइंस आ जाएंगी एएसटी की वो भी हम आपके साथ डिस्कस करने की पूरी की पूरी कोशिश करेंगे। उसके लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, यूट्यूब पे भी, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम, फेसबुक, हर जगह हमारे साथ आप जुड़, जुड़े रह सकते हैं, हर जगह आपको अपडेट्स वगैरह मिलते रहेंगे। तो फिलहाल हम वीडियो को यहीं पे खत्म कर रहे हैं, कोई डाउट होगा मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।